हेलो एवरीवन वेल्कम टू न्सेयर्टी साइन्स हब इस वीडियो में आप क्लास 7 के लेशन नमबर 7 वेदर क्लाइमेट और अडपेशन ओफ एनिमल्स टू क्लाइमेट को स्टेडी करेंगे आईए इसमें देखते हैं क्या आपको याद है कि अगर आप जाना हुआ होगा तो आपको किन किन चीजों क्यों पाइक करने के लिए कहा गया था जब इसकाई क्लावडी होगा बादल वाला तब आपके पेरेंट्स ने जोर देख कहा होगा कि आप एक छाता ले जाए आपने ये भी सुना होगा आपकी फेमली फंक्शन के ये बारे में कि अगर वेमली फंक्शन का को डिसकस्न हो रहा है तो उसमें वेदर चीजों बात होते है कि अगर वेदर ऐसा रहा तो हम क्या करेंगे वेदर खराब हो जाएगा तो हम कैसे मैनेज करेंगे यह सारी भी आपने सुने होंगे यूमस्ट हैव अलब अप्सपोर्ट डिस्कसिंग दवीधर बिफॉर दे स्टार्ट आउफ छे अपने एब़ी सुना होगा कि गेम ज्येसे क्रिकेट, कृछेट फुटबाज ये निशनल गेम ये इंटरेशनल गेम शुरू होने से पहले कई बार जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो इसके बारे में बिडिसस करते हैं कि अगर वेदर आज का बहुत खराब लग रहा है ऐसा लग रहा है कि आज बारिश हो जाएगी बारिश होगी तो मौसम खराब हो जाएगा तो फिर क्या होगा हमारा गेम नहीं उपाएगा गेम को ढिले करना पड़ेगा हो सकता है पोस्ट करना पड़े यह सारी चीशे भी अकसर आपने सुनी होगी have you ever wondered why the weather may have a profound effect on the game कि आप wondered नहीं हुए अस्चर चा कितने हुए यह वेदर जो हम पर एक गम भीर हमारे गेम पर हमारे खेल पर गम भीर पर भाधालता है It has a profound effect on our lives यह हमारे जिन्दगी पर हमारे जीवन पर भी गम भीर पर भाधालता है Many of our daily activities are planned based on the weather predicted for the day पहुत सारे हमारे डेली activities है जिस पर वेदर यह मौसम उसको प्रभावित करता है There are daily reports of the weather on the television and radio and in the newspapers But do you know that is weather really is यहां मौसम की हर दिन रिपोर्ट आती है चाहे वो टीवी हो रेडियो हो या निस्टपर हर जगा इसकी मौसम भागी मौसम की बारे में जानकरी आती है डेली हम सुनते हैं और देखते भी हैं कि मौसम भागी तरफ से यह जनकरी यह नौलेज आए कि मौसम अब कैसा होने वाला है लेकिन क्या आप जानते हैं कि मौसम ऐसा क्यों है In this chapter we will study about the weather and climate we will also see how different forms of the life are adopted to climate of their habitat In this chapter we will study about the weather and weather, we will study about the weather and climate and we will also study about the different forms of the weather and climate and we will also study about the life we adopted in the climate and habits In figure 7.1 a sample of weather report from a newspaper is given figure number 7.1 we find that the daily weather report carries information about the temperature humidity and rainfall during the past 24 hours It also predicts the weather for the day humidity as you know might know is a measure of the moisture in the air अब ये भी पाए होंगे कि day by day हमारे 24 घंटे की वेदर की रिपोर्ट आ जाती है कि 24 घंटे जो बीद गए है उसमें हमारी humidity, temperature, rainfall कैसा रहा और आने वाले 24 घंटे में हमारे साथ क्या क्या हो सकता है टेम्टे जादा हो जाए, humidity घट जाए, बढ़ जाए, rainfall हो सकती है इस बारे में पूरा पूरा प्रडिक्शन होता है है ना तो humidity क्या है humidity as you might know humidity क्या है हवा में नमी हवा की अगर नमी जो है उसको हम humidity काते है are musste of air थीक है अगे देखते हैं यह सैंपल दिया हुआ है यहाँ पर जाल से देखे के वेदर का सैंपल दिया हुआ है maximum 16.1 degrees Celsius maximum temperature है किसी वेदर रिपोर्ट का ही है maximum temperature है 16.1 degrees Celsius और minimum है 2.6 degrees Celsius मतलब उस जगह का उस दिन का किसी एक प्लेस का तेंपरिचर क्या है 16.1 डिग्रेसलिशिस ब्रेकेट में लिखा मानेस 5 मतलब मानेस 5 डिग्रेसलिशिस और नीचे हो सकता है ठीक है और 2.6 डिग्रेसलिशिस मानेस 4 ये भी घट बर सकता है संसेट तुजडे का है कि 5 वर्स फोर्टी वर्न मिनट असे लिखा हुआ है इस शाम के पांच बच के तारीस मिनट और संराइज वेड्नस डे मिन अगले दिन का बता रहा है साथ बच कर पंदरा मिनट वैसे मून सेट मून राइस ये बता रहे हैं और मार्स्ट फॉग इन दा मॉर्निंग पार्टली क्लावडी स्काई हलका सा बादल वाला मौसम होगा मिनिमम टेप्रचर विल बी अराउंड फो डिगरी सल्सियस में टेप्रचर हो सकता है लगभग चार डिगरी सल्सियस रहा है और मैक्समों हीमिरिटी मंदे को कितनी होगी 83 परसेंट मिन्स हवा की जो नमी होगी लगभग हवा में जो नमी है वो 83 परसेंट होगी ठीक है और मेरिममम कितनी हो सकती है 37 अगर सिल्सियस यह थी एक निउस पेपर की रिपोर्ट अबार्ट अबट अब अब दफेदर यह जो वेदर रेपोर्ट है वो प्रिपीरड की जाती है मौसम विभाग दोअरा जो की कवर्शन की ही होते हैं अब और यह जो डेटा सारे Wikipedia क्याते हैं Cut out the weather report of the last week from any newspaper if you do not get a newspaper at home, borrow from your neighbors or friends and copy these reports in your notebook. You can also collect weather reports from a library, paste all the cutouts on a fight sheet or on a chart paper. The weather report of the last week from any newspaper. If you have any newspaper or newspaper, you can paste to your newspaper or copy or paste it to your newspaper. Now, what do you need to record? करना है okay now record the information from the weather reports collected by you in table 7.1 the first row is just a sample fill all the columns according to the data in the chart that you have prepared अब जो कुछ आपने record किया है एक हफते का है न तो उसको आप क्या करेंगे उसको अब आप यहां करेंगे जो कि टेबल 7.1 में आपको बताए जा रहा है एक एक एक्जामपल फॉर्म दिया हुआ है 23rd August 2006 का डेटा है डेटा थोड़ा ओल्ड है ठीक है तो maximum temperature उस दिन का क्या है 36.2 degrees Celsius और मिनम कितना है 27.8 degrees Celsius और humidity means हवा में नमी मिन्स हवा की नमी कितनी परसंट है 54 परसंट है और humidity यह minimum थी और maximum कितनी है 82 परसंट रेंफॉल इसको फिल नहीं है इसका मतलब किया हुआ उस दिन बारिश नहीं दिखा रहें इस प्रोडिक्शन उस दिन नहीं है आगे देखें रेंफॉल इस मिजर्ड बाइ इस बाइन इंस्ट्रूमेंट काल दारिंग्ज इस बैसिकली अमिजर्ण स्लिंडर वित अ फण्ल तॉ टॉप्ड रेंवाटर रेंफॉल एक मिजर्ड इस लिंडर होता है रेंफॉल कुछ इस तरह का सिलिंडर होता है मिजरिंग स्लेंडर होगा और यहां पर इसकेल्स बने होगे जैसी वर्षा का पानी इसमें आता है काथा होगा बने होगा हम हुए हैं हम इसको रीड कर दिए यह जान सकते हैं कि यहां वर्षा कितनी हुई है, कि रेंग दो संटीमिटर हुई है, तीन संटीमिटर हुई है, हम इस स्केलिक को रिड़ाट करके यह जान सकते हैं, ओके Do all the seven days have the same maximum and minimum temperature, humidity and rainfall? The maximum and minimum temperature records may be the same for some of the days, however, all the parameters are not the same on any two days, over week there may be considered variation, क्या हफ्ते के सातों दिन, हफ्ते के सातों दिन जो temperature होते हैं, minimum, maximum, humidity, rainfall वो सेम होते हैं, maximum temperature, minimum temperature, humidity और rainfall, क्या यह सातों दिन, क्या वो आपसे मैच करते हैं, मिलते हैं, the maximum and minimum temperature recorded by the same for the sum of days, हो सकता है, maximum or minimum temperature, किसी दो दिन का, तीन दिन का, एक दूसरे से मैच करने लगे, हफ्ते के दो दिन, मैच करने लगे, कि maximum or minimum temperature approximately सेम है, लेकिन जो parameters है, वो, all the parameters are not the same, सारे के सारे parameters के सेम होते हैं, means temperature सेम हो सकता है, है न, humidity, rainfall, कहां सेम होगी, means it will differ, यह differ ही होगी, the day-to-day condition, the day-to-day condition of the atmosphere at a place with respect to the temperature, humidity, rainfall, wind, speed, etc, is called the weather at that place, हर दिन की, परते एक दिन की, जो condition है, atmosphere की, किसी एक प्लेस की, जो atmospheric condition है, वो क्या है, उसके respect में, temperature, humidity, rainfall, और wind speed, etc, ठीक है, means उसके बाद भी कुछ और अगर हो सकता है, वहाँ पर क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, उस पर depend करता है, कि उस अस्थान का weather कैसा है, ठीक है, the temperature, humidity, and other functions are called elements of the weather, temperature, humidity, humidity, or rainfall, wind speed, ये सब elements है, weather के elements है, the weather of a place, change day after day, and week after week, weather, किसी एस्थान का weather, मौसम हर दिन, ये हर दिन से दूसरी दिन, तीसरी दिन बदलता रहता है, इस हफते कुछ और weather, अगले हफते कुछ और हो गया, अभी सनी चल रहा है, फिर कभी और कुछ और हो जाएगा, ये बहुत अच्छा क्लावड़ी मौसम है, फिर थोड़ी दिर बाद कुछ और हो जाएगा, कहां ने सकता हो कि weather अभी है, तो दो घंटे बाद कैसा हो सकता है, दो दिन बाद कैसा हो सकता है, इसलिए हम अक्सर करते हैं, आज का मौसम बहुत नम वाला है, और दे वेदर वोज वाम लास्ट वीक है, ये हम भी कभी करते हैं, कि पिछली हफ़ते का वेदर, पिछली हफ़ते का जो मौसम था, बहुत कर्म था, सकत भी का लूहरण फेना ये ख़रोख। झालिका, यालिया भी करते हाש़आ लूहंस, इसलिए प्नलवाय का वेदर ये जो विटन गए निगा जंड़ वीजव वört। थाउन और चर नड़े थाइस एड ए सुटेंकि प्थosed। and share it with your friends since weather is such a complex phenomenon it is easy to predict it is not easy to predict the weather is such a complex when weather as a complex phenomenon है एसा एक जतिल घटना है कि इसको बदल देना इसको को बदलना है जाए इट कैन वैरी ओवर पीज़ाद ऑफ शॉर्ट टाइम यह हर शॉर्ट टाइम बाद वैरी करता है इस डिफर होता है बदलता रहता है अभी कवेदर कुछ हो और हमेदि बड़ी हुई यह दो घंटे बाद हमेदि कम हो जाएगे तो वैदर चिंज हो गया है in sunny in the morning it can happen sometimes कई बार हो सकता है सुबा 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 की morning बहुत सनी है बहुत धुप वाली है ठीक है गर्म है बिलकुल लेकिन अचानक कहीं से cloud आता है और तीज वर्षा होती है तो weather is changed वर्षा हो गई बहुत तीज वर्षा आने वाली है अचानक क्या हुआ वो बादल में खायब हो गया वहां से अब वहां पर क्या हुआ तेज धूप हो गई यू मस्ट है वार्ट सिवरल सच एक्सपिरिंस इस तरह का आपको पास भी खुद एक्सपिरिंस ही होगा आपने अभी आजकल के विदर में देखा भी होगा इस सबको रिकॉल करो अपने एक्सपिरिंस को जो आपने एक्सिडिस लिया है उनको रिकॉल करो सोच और ध्यान दो और अपने फरेंट से शेयर करो छोगि वेदर ऐसा कॉमपलेक्स फिनूमिनन है इतना जटल गतना है कि हम इसको production असानी के साथ नहीं कर सकते हैं Look at the graph given which Look at the graph given below which shows the maximum temperature recorded during 3rd August 2006 to 9th August 2006 at Shilong Megale figure 7.2 निचे graph दिया हुआ है इसमें maximum minimum temperature दिया हुआ है 3 अगस, 3rd August 2006 to 9th August 2006 का Shilong और Megale का इसको अब observe कीजिए देखिए maximum temperature क्या है 3rd August का 26 degree Celsius अब 4th August का 23.5 degree Celsius 5th August का 25th degree Celsius means 3rd August to 9th August अगस्थम देखिए है तो 24.4 degree Celsius 24.4 degree Celsius अब घट बन रहा है okay okay it is clear from any weather report it is clear from any weather report the maximum and minimum temperature are recorded every day Do you know how these temperatures are recorded in chapter 4 you have learnt Chapter 4, you have learned that there are special thermometers are for this purpose called maximum and minimum thermometers. Can you guess when during the day we have to maximum temperature and when the minimum. As it is clear from any weather report, In any weather report, it is clear that the maximum and minimum temperature is what is. We can see that the maximum temperature and minimum temperature is what is. But you must remember how to find this temperature and how to prepare this temperature. Chapter 4, we have learned that the maximum and minimum temperature is what is needed. The maximum temperature of the day occurs generally in the afternoon. मwatch यह आट कि अ के भाओ यह Oops और चोअ भ्रक इस ऑन चाहिए और बिद्स दाइब एं सबसे मिस कंट खुदा इंट है अब connell You' य पोर के समय के दुर्चेर सबसे कम होता है कि य नॉ अडेस्टेंड वाइ इं नॉड समंढ इन समर्स फी और फी फी इस सो मेज़रेबल nuevos कंपरेटिवली कंफोरडेबल अर्ली इन दा मॉर्निंग क्या आप ने कभी फिल किया है समर में हमको कभी-कभी ऐसा मैजरेबल सा होता है बहुत दुखी सी हिंद दशा भावना सी होती है आफ्टरून में इतनी गर्मी की वरे से हम लोग कंफोरडेबल फिल नहीं करते और वह All changes in the weather are caused by sun, weather, all changes in the weather, weather के सारे के सारे changes, weather के सारे के सारे changes किस की करण होता है, सूरज की करण ही होता है The sun is a huge sphere of hot gases at a very high temperature, the distance of the sun from us is very large The sun is a huge sphere, sun एक बहुत बड़ा sphere है जो गर्म गैस का गोला है, जो कि बहुत जादा उसका temperature होता है The distance of the sun from us, हमसे और डिस्टेंस जो हमसे और sun का distance है, means earth और sun का distance है, वो बहुत जादा है फिर भी, वहाँ से इतनी जादा energy, sun से इतनी जादा energy, इतनी जादा amount में आती है, कि हमारी earth उसको ले पाती है वहाँ से heat भी हो जाती है, means इतना distance होने के बाद sun बेज रहा है, उसके बाद यहाँ heat भी होती है, और light भी हमको मिलती है हमेरी earth हीट हो जाती है, so the sun is primary source of energy that causes changes in the weather, तो sun हमारा primary source हुआ energy का, जिसके करण हमारे weather में changes होती रहते है energy absorbed and reflected by the earth's surface, oceans and temperatures play important role in determining the weather at any place किसी अस्थान का जो विदर है, वो determine करता है कि उस अस्थान पर जितनी energy sun दोरा दी गई है, जितनी energy sun दोरा में इसकरमी दी जा रही है, उस surface या ocean दोरा reflection कितना हो जा रहा है, atmosphere reflection कितना हो रहा है और वो वहाँ पर कितना उसको रोक लिया जा रहा है, if you leave near the sea, यदि आप समंदर के नजदी कराते हैं, you would have realized that the weather at your place is different from that of place in desert or near a mountain अगर आप समंदर के पास रहते हैं, तो आपको realize ही होगा, आपको ये महसुस होता होगा, कि आप समंदर के पास का temperature और जो वेक्ती desert पे रहा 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 है, या फिर mountain लाखे में रहा रहा है, वहाँ का weather कितना changes होगे, वहाँ के weather में कितने परिवरता होंगे, आई आगे What about the times of sunrise and sunset, you know that in winters it becomes dark early and you do not get much time to play, are the days shorter in winter than in summer, try to find out yourself by completing the project given at the end of the chapter, सुरज निकलने का और सुरज के डूबने का क्या समय है। आप जानते हैं कि विंटर के समय में जाड़ी के दिनों में क्या होता है कि राज जल्दी हो जाती है और हम लोग को खेलने का समय भी नहीं मिलता। कि एंटर के या जाड़ी में थंडी की दिनों में दिन चोटे हो जाते हैं और गरमी की दिन में बढ़े होते हैं। ट्राइड आउट यॉरसेल्फ गशंदिन दिन का की वेड अड़ीन की दिन की चेक्टर इस चेप्टर की अंधे तक जो भी प्रोजिक्ट और इसका इंसर खुदी जाने के कोशिच किजिए नेक्स दिस क्लाइमेट मेट्रोलोजिस्ट रिकॉर्ड वेदर एवरी डे तरी को रिकॉर्ड करते हैं हर दीन के वेदर को रिकॉर्ड करते हैं और उनके पास कई सानों का होता है, डिकैट्स का होता है, डिकैट्स मिस्ट दशक, सेवरल डिकैट्स का रिकॉर्ड कठा की होते हैं और उसी के पैटर्न को रिडाउट करते हैं और उसको बताते हैं ठीक है दे आवरेज वेदर पैटर्न टेकन ओवर लॉंग टाइम से ट्वंट फाइब इस काल दा क्लाइमिट अव दा प्लेस आवरेज वेदर पैटर्न जो वेदर का पैटर्न है 20 साल, 25 साल, 30 साल उन सब को स्टड़ी करते हैं मेटरलोजिस्ट स्टड़ी करने के बाद जो फिर वो बताते हैं कि हाँ, आज अब यहां की जलवाईू कैसी हो गई ठीक है, तो वो क्या है? यह है क्लाइमेट इसको हम क्लाइमेट करते हैं क्लाइमेट अफ देट प्लेस इस कहा जाता है, बहुत हाट है, बहुत हीमिज है हाट अंड ट्राइ है ठीक है, तो यह डिपेंड करता है उनके कई सालों की स्टड़ी पर और वेदर क्या है? वेदर तो हमार आज अभी कुछ है, एक घटे बाद कुछ और हो जाएगा, हर वक्त बदलता रहता है एक क्लाइमेट हर समय ही बलता है वो काई डिकेट का ही वेदर पैटन होता है ओके इफ वी फाइंड एट टेंपिचर एट प्लेस इस हाई most of the time, then we say that the climate of that place is hot यदि हम किसी अस्थान का climate पाते हैं, temperature पाते हैं बहुत जाएतर समय गर्म है, तो हम क्या कहेंगे कि वहां की जलवायू कैसी है, महां का climate कैसा है, hot है if there is also high rain fall on most of the days in the same place then we can say that the climate of that place is hot and wet और यदि हम को ऐसा लगता है कि वहां पर हर समय, हर वक भारी वर्शा हो रही है तो हम यह कह सकते हैं कि वहां की जो climate है, वो hot and wet दोनों ही है इन सभी कुछ दिन पहले खुब धुब थी, बहुत गर्मी थी, अब फिर उस लगा कि हां खुब वर्शा हो रही है तो अब यह लगा कि दोनों ही है, इसका मतलब hot and wet दोनों हो गया In table 7.2 and 7.3, we have given the climate condition at two places in India Table number 7.2 and 7.3 में हमने इंडिया के दो climate condition को दिखाया है The mean temperature for a given month is found in two steps Mean temperature दिखाया है पूरे-पूरे month का, means हर month का एक mean निकाला गया है temperature का और इसको यहाँ stable में show किया गया है First, we find the average of the temperature recorded during the month Second, we calculate the average of such average temperature over many years पहले हम लोगों ने एक महिने का निकाला और एक महिने के बाद कई सालों के इन बारे में हम लोग निकालते हैं Second, we calculate the average of such average temperature for many years पहले एक महिने का आवरेज निकाला, means 30 दिन या 31 जैनवरी का लिए तो 31 जैनवरी का हमने mean निकाला अब उसके बाद जैनवरी का हो गया, अभी यह हम जो काई decade का लिए लेंगे तो उसको हम average निकालेंगे तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका climate Okay, that gives mean temperature The two places are, वो दो प्लेस काउन से हैं, शीनगर और जम्मु कश्मीर और दुस्तरा क्या है, त्रिवानन्द पुरम हैं के त्रिवानन्द पुरम का अब आएगे टेबल देखते हैं, शीनगर और जम्मु कश्मीर का टेबल देखिए, जन्वरी में, mean temperature है, daily minimum, birthday का minimum temperature कितना था, मानिस 2.3, और maximum 4.7, और mean जो निकला है, total rainfall वो 57 mm, ठीक है, अब वहीं किरला आजाए, त्रिवानन्द पुरम में, जन्वरी में, डेली minimum temperature कितना था, 22.2 degree Celsius, और maximum कितना है, 31.5 degree Celsius, और total rainfall, mean total rainfall, यह कितना है, 23 mm, यह वर्षा हुई, ओके, सबको आप reroute कर लिजे, आगे आते हैं, By looking at table 7.2 and 7.3, table 7.2 or 7.3 को देखकर, we can easily see the difference in the climate of Jammu-Kashmir and Kerala, अब इस table को देखकर, हम आसानी के साथ हम कह सकते हैं, कि Jammu-Kashmir और Kerala के climate में बहुत difference है, इनको देखकर, हम कह सकते हैं, कि इनके climate में बहुत difference है, कि वही जन्वरी में हमको Jammu-Kashmir में temperature मिल रहा है, मानिस 2.3 degree Celsius, minimum temperature, और यहां क्या मिल रहा है, Kerala में, 22.2 degree Celsius, और maximum मिलता है Jammu-Kashmir में, 4.7 degree Celsius, और maximum Kerala में कितना मिलता है, 31.5 degree Celsius, तो यहां बहुत difference है, we can see that Kerala is very hot and wet, in comparison to Jammu-Kashmir, which has a moderately hot and wet climate for a part of the year, हम यह कह सकते हैं, कि Jammu-Kashmir में, आस्तन, Jammu-Kashmir बहुत ज़्यादा hot and wet, we can see that Kerala is very hot and wet, Jammu-Kashmir की तुला में, केरला में, बहुत ज़्यादा hot and wet climate condition है, मिल्स बहुत गर्मी भी है, और वर्शा भी हो रही है, ठीक है, which has a moderately hot and wet climate for a part of the year, moderately hot and wet, पूरे साल बना रहता है, मिल्स औस्तन या मद्यम, ठीक है, अस्तन या मद्यम जो भी कहले है, केरला में, hot and wet की condition बनी रहती है, similar data for the western region of India, for example, राजस्तान, इसी तरह के data राजस्तान के लिए भी है, western region, पस्टमी, छेत्रे, राजस्तान के लिए है, will show the temperature is high during most part of the year, साल के जादा तर हिस से, साल का दिकांच हिस्सा, दिकांच भाग, वहापर temperature बना राता है, maximum temperature बना राता है, बहुत सादा हाई, बहुत गरी पड़ती है, but during winter, लेकिन ठंडी की दुनों में, which lost only for a few months, जो सिर्फ कुछ महीनों की आती है, temperature is quite low, temperature ठंडी की दुनों में, बहुत ज़्यादा डाउन है, बहुत कम हो जाता है, this region receives very little rainfall, इस region में, इस चेदर में, बहुत थोड़ी सी वर्षा होती है, this is the typically desert climate, यह typical desert climate है, यहाँ पर है, it is hot and dry, और यहाँ की climate कैसी हो ही, hot and dry, the north-eastern India receives rain for a major part of the year, north-eastern India, north-eastern India, उत्तर पूर्वी भारत, जो की receive करता है, for a major part of the year, rainfall receive करता है, therefore we can say that the climate of north-eastern is west, चुकि यहाँ वर्षा receive कर ले रहा है, north-eastern India, उत्तर पूर्वी भाग जो भारत का है, वहाँ पर वर्षा अच्छी हो रही है, तो इसलिए हम यहाँ की climate कैसे बोलेंगे, यहाँ की climate wet है, so we can say the climate of north-eastern India is wet, okay, okay everyone, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती हो, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, thank you,